किसी युवक से एक सवाल किया गया शगन अंधकार हो हाथ पर हाथ न सुचता हो सामने पहाड हो कला कलाती ठंड हो कहीं कोई रास्ता न हो वहाँ फसने पर तुम क्या करोगे तुम्हारे पास रोशनी का कोई प्रबंध भी नहीं है तो फिर तुम क्या करोगे जबाब दिया कहीं से दो पत्थर टटो लूँगा उनमें संघर्षन करके आग उत्पन करूँगा पत्तों को जलाकर रोशनी प्रकट करूँगा सबसे पहले अपनी शीत का निवारन करूँगा और फिर उसके प्रकास में कोई रास्ता तलासूँगा बस यही द्रिष्टी जीवन की सेष्ट द्रिष्टी है आज बात एक्स की है हम एक्स की जब कभी भी बात करते हैं तो एक्स एक प्रोणाउन है जहां हम किसी वेक्ति की उपस्तिती की बात न होने पर भी उसका नाम उलेख न करके भी नाम ले एक्स लेकिन आज मैं आपके बीच एक्स से एक अलग बात रखने जा रहा हूँ वो है एक्स वीजन एक्स वीजन यह क्वाइन कियावा वर्ड है लेकिन इसका अर्था बहुत गहरा है जो हमारे जीवन की उनती के लिए बहुत उपयोगी है एक्स वीजन मेंस क्याँ एपर्षन वो इज बैसिकले डॉमिनेटेड इन एवरी सिच्वेशन A person who is basically dominated in every situation Vision का सामान अर्थ द्रिष्टी है लेकिन एक्षे वीजन यानि ऐसी द्रिष्टी जिससे संपन्य मनुष अपने जीवन की हर इस्थिती में मजबूत बना रहे हमारे जीवन में अनेक प्रिकारी की चिनोतियां आते रहती है और ऐसी स्थिती में दो तरह की प्रिटिक्रिया होती है कुछ लोग ऐसे होते हैं जो जीवन में आने वाली मुश्किलों से हार जाते हैं और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मुश्किलों का सामना करते हैं जो हार जाते हैं वे लक्ष से हट जाते हैं और जो डट जाते हैं वे अपने लक्ष को पा जाते हैं संत कहते हैं अपने मुश्किलों से हट कर भागो मत डट कर सामना करो हटो नहीं डटो वो दृष्टी तुम्हारे अंदर विक्षित होनी चाहिए चाहे जैसी भी इस्थिती हो अपना संतुलन अपना धैर बना करके चलो ताकि चीजे तुम पर हावी नहों सदैव तुम चीजों पर हावी रह सको एक बात हमें बहुत अच्छे से समझ लेनी चाहिए संसार में कोई भी मनुश ऐसा नहीं जिसकी परिस्थितियां सदै उसके अनकूल रहती हो हर विक्षि के जीवन में और्ड सिचुएशन साते हैं कई कई बार तो ऐसा भी होता है बड़ी भयानक मुशीबतों में भी फचना होता है ऐसी स्थिति में अपनी स्थिर्ता को बनाए रखना ही एक्स वीजन है अपने वीजन को देखो ज्यादातर लोग थोड़ी थोड़ी वातों में विचलित हो जाते हैं अपने पत से डिग जाते हैं समझोता वादी द्रिश्टिकोन अपना लेते हैं और उससे बंचित हो जाते हैं जिसे वे पा सकते हैं संत कहते हैं थोड़ा ठीक से समझो और चीजों को उस अनुरूप विख्षित करने की कोशिश करो चार प्रकारी की स्थितियां है जिने में विशंगतियां आती है विपरीत आती है और मनुष्य उनसे घबलाता है और चार सुत्र मैं ऐसा दूँगा जो आपकी दृष्टी को आपके वीजन को एक्स वीजन बना कर आपको समर्थ और ससक्त बनाने में मददगार बनाएगी चार इस्थितियां सिच्वेशन्स हमारे साथ आते हैं सालिरिक पारिवारिक सामाजिक या आर्थिक सालिरिक, पारिवारिक, सामाजिक और आर्थिक इन चारों स्थितियों में जब कभी कुछ उल्टा घटने लगता है मन टूटता है सबसे पहले सरीर को ले जिनका सरीर स्वस्त है उनके लिए तो कुछ खास नहीं होता ऐसी कोई सिच्वेशन नहीं सब कुछ स्मूथ चलता है लेकिन कभी शरीर अस्वस्त हो उस घड़ी तुमारी मनोदशा क्या है प्राया स्वस्त रहने वाले लोग थोड़ी सी प्रतिकूलता आने पर पस्त हो जाते हैं पर बंथ वो मैं ऐसे व्यक्ति को भी जानता हूँ व्यक्ति क्या व्यक्तियों को जानता हूँ जो पिछले 30, 30, 35, 35 वर्षों से गहन सारी रिक व्याधी नहीं बेदना को भोग रहे हैं व्याधी और वेदना में अंतर है व्याधी हो ठीक है बिमारी है क्यले लेकिले व्याधी ऐसी जिसमें बेदना भी है अंग अंग उमेठे ऐसी वेदना लेकिन उसके बाद भी मन में स्थिरता में एक युवक है जिसको लगबक 35 वरस हो गए बलकि और ज़्यादा हो गए हो पूरे शरीर में गठिया की तकली और इतना दर्द इतना दर्द की कोई कुछ कहना सके लेकिन धन है वो व्यक्ति और उसका सास ऐसी स्थिति में भी हारता नहीं ठीक है महराज आप लोग ही कहते हैं कर्म का उद्य है मैं सोचता हूँ कि जो मुझे नरकों में भोगना था वो यहीं भुगत कर निकल रहा है सब निपड़ जाए अच्छा है ये है जजवाद बिमारी है संत कहते हैं तन की बिमारी को कभी मन पर हावी मत होने दो आप सोच सकते हैं कर्म का उद्य है भोगना तो मुझे है ही आज भोगू तो कल भोगू तो रो के भोगू तो हस के भोगू तो तुम्हारे कर्म को केवल और केवल तुम्हें ही भोगना है मेरे कर्म मैं भोगूंगा तुम्हारे कर्म तुम्हें भोगने पड़ेंगे क्या बात कही महराज मैं ये सोचता हूँ कि नरकों में भोगे जाने वाली बेजना यही निपट रही है और महराज नरकों में तो किवल भोगने की बिवस्ता है यहां काटने की अनकुलता है महराज मैं भोग नहीं रहा हूँ काट रहा हूँ क्या द्रिष्टी कोन है कर्म को भोग नहीं रहा हूँ काट रहा हूँ सामान वेक्ति कर्म को भोगते हैं और जिसके पास एक्स वीजन हो वो कर्म को काटते हैं अपने मन से पूछो तुमारे लिए थोड़ा सा भी कुछ प्रतिकूल निमित आता है तुमारा मन क्या कहता है चीजों को अपने उपर हावी मत होने दो हमेशा चीजों के उपर हावी रहने की कला विक्षित करो यह एक्स वीजन है महापूर्शों का चरित्र हमें यही सब तो बताता है यही तो बताता है बादी राज मुनी को कोष्ट हो गया उन्होंने अपने कुष्ट के निवारन के लिए कुछ नहीं किया यह तन है यह तो रोग का घर है मेरी चेत्रा को तो कोई कुष्ट नहीं कुष्ट है मैं सहूंगा लेकिन उनके उस पुन्य के प्रताप से उनका कुष्ट भी चला गया और कस्ट भी चला गया और धर्मी की प्रभावना भी हो गई बात क्या कह रहा हूँ शरीर में बेजना हो बिमारी हो इलाज करना मेडिकल एड लेना पर परिशान मत होना एक बात दिमाग में बठालो मेरी बीमारी है एक दिन में आई नहीं एक दिन में जाएगी नहीं और मेरी एक दवाई खा लेना तुरट ठीक हो जाएगी पता है नहीं हम हमेशा बारते हैं कौन सी दवाई है कौन सी दवाई है संतोस बटी एक खुराख खाओ ततकाल अराम पाओ बिमारी आई अब ब्याकुल होने से क्या बिमारी ठीक होगी तो सरीर गत कोई भी प्रिदिकूलता हो उसको अपने मन पर हावी मत होने दो अभी एक रिपोर्ट मुझे किसी ने बताई कि कोविट के दोर में कोविट से कम कोविट के खौप से मरने वालों की संख्या जदा रही वो अपने अंदर अगर आत्मिश्वास होता उसे हावी नहीं होने दे तो कुछ नहीं हो सकता सो सो वर्स के लोग बचके आगए और जवान चले गए तो एक से वीजन ए परसन हुई बेसिकली डॉमिनेंट इन एवरी सिचिवेशन बस ये सुत्र अपने को रखना है कि मुझे डॉमिनेंट रहना है मैं आप से पूछता हूँ आप चीजों से कभी हारना आप किसी से कभी हारना चाहते हो क्या हार पसंद करते हो एक भी बेखती है कभी हार चाहोगे नेवर कभी नहीं हम तो जीत को पशंद करते हैं न तो भाया जब तुमें हार पसंद नहीं है तो परिस्थितियों से क्यों हारते हो परिस्थितियों पर हावी हो हार मत मानो चाहे जेसी भी परिस्थिती हो उसकी आगे मजबूर नहीं मजबूत बनो डॉमिनेंट रहना है कोई फिजिकल प्रॉब्लम आई है ठीक के हम ट्रीटमेंट लेंगे लेकिन तन की बिमारी को मन पर किसी हालत में हावी नहीं होने देंगे जीवन का मज़ा तभी ले पाओगे नहीं तो जिन्दिगी भर रोते रह जाओगे रास्ता है तो हम उन्हें बरदात करे कई ऐसे लोग भी हुए हैं जो अपनी सारीनी की पीड़ा से परेशान होकर सुसाइट कर लिए और एक केस तो ऐसा आया सुनकर आपको ताज्यूब होगी बेक्ति कुछ जरुवत से सुन्दर था और अपने आपको जरुवत से जादा सुन्दर मानता था पैटालिस वर्ष के उम्र में उसके चेरे पर एक लकीर आई अरे अब क्या वो डिप्रेशन में आ गया उसके डिप्रेशन में आने के बाद उसके मन में आप जीना नहीं मरना है उसका एक बेटा अपनी इंजिनरिंग की पढ़ाई छोड़कर चोबिस घंटे उसके साथ रहा उसे ट्वाइलिट में भी दरवाजा बंदनी करने देते थे लेकिन एक दिन वो विक्ति कहीं से सलफास लेकर खा गया और चल दिया यह क्या है जो परिस्थितियों से हार जाते हैं उनकी यही दसा होती है और जो परिस्थितियों को हराने का जज़बा रखते हैं उनकी सब जगा जैज़गार होती है हम हरिश्चन के जीवन को देखें सत्त हरिश्चन एक राजा कल्पना करो कैशी परिस्थिती बनी कि राज पाथ छुटा पत्नी छूट गई, बेटा छूट गया, परिवार छूट गया एक राजा को डोम बनना पड़ा और उस डोम को भी अपना धर्म निभाने के लिए अपने बेटे के अंतिम संस्कार के एव्यज में सुल्क लेना पड़ा और वह भी तब जब सामने वाला देने की इस्थिती में नहीं है कल्पना कर सकते क्या इस्थिती हुई होगे भावनाओं में बहने वालों की इस्थिती बेहाल होती है और करतब में दिड़ रहने वाले निहाल होते हैं भावनाओं में बहने वालों की स्थिती बेहाल होती है और करतब में दिड़ रहने वाले निहाल होते हैं वो सत्त निष्ठ थे उनने सोचा अभी भावनाओं में बहने का समय नहीं है अभी तो कर्तब के पालन का च्छन है उस सिच्वेशन में वो सिच्वेशन को हभी नहीं होने दिये खुद डॉमिनेंट रहे यही तो कला है जीवन जीने की आज सत्थ हरिश्चन जब भी शत्थ शब्द आता है हरिश्चन का नाम उभराता है राजा महराजा तो अनेक हुए बड़े बड़े चक्वर्ती हुए पर सत्थ हरिश्चन एक हुआ क्योंकि वो अपनी कसोटी पर खरा उतरा चीजों को हमें अपने तरीके से देखने का नजरिया विक्षित करना चाहिए कई लोग जिनकी पारी वारी की स्थितियां अच्छी नहीं होती रोला रोते हैं पती पतनी की नहीं बन रही बाप बेटा की नहीं बन रही भाई भाई की नहीं बन रही ननत भुजाई की नहीं बन रही दिरानी जिठानी की नहीं बन रही होता है सब रोना रोते क्या करे उनका निचर ऐसा उनका बेवार ऐसा उनका बेहबियर ऐसा हम कैसे करे कैसे करे कैसे करे क्या रोना रोने से सालूशन निकला आएगा रोने में तो किसी समस्चा का समाधान न तो आज तक कभी हुआ है न होगा क्या करो जहां समस्या उत्पन हुई है वही उसका सॉलूशन ढूडो परिस्थितियों को अपने उपर हावी मत होने दो सॉलूशन ढूडो समाधान तलासो इसका समाधान क्या हो सकता है और अगर ऐसा कुछ है सहजभावशे श्विकार करो जिनके बीच जीना तुम्हारी नियती है जिससे हट पाने की कोई संभावना नहीं है तो तुम्हें वही रहते वे अपना रास्ता खोजना होगा देखे एक विक्ति को मैं जानता हूँ जिसके पिता ने उसके साथ आप लोगों की शब्दों में अन्याएं किया और मेरी दृष्टी से उसका भला किया क्या किया पिता ने बेटे को घर से निकाल दिया जिस दिन वो घर से निकला जेब में मात पांसो रुपे पती पत्नी दोनों ने माबाप के चरंच हुए और घर से निकल गया पता जी आपकी इच्छा यदि यही है तो मैं उसको पूरा करूँगा आप आशिरबाद दे मैं घर से जाता हूँ बस एक भावना है कभी जरुवत पड़े तो हमें याद जरूर करना कभी जरुवत पड़े तो हमें याद जरूर करना चला गया दो तीन दिन अपने दोस्त के घर रहा इस्तिया हुई कई लोगों ने कई तरह की सलाहें दी एक देव लोगों ने तो यह कह दिया आपने पिता जी पर केस ठोक दो सलाहकार तो ऐसी मिलते हैं उसने कहा भया जिस पिता ने मुझे पाल पोस करके बढ़ा कर दिया इंजिनियर बना दिया उनका ये उनकी ये देन क्या कम है उन्होंने मुझे जो दिया है मैं पूरे जीवन उसका रिन नहीं चुका सकता बहुत कुछ दिया मुझे उनसे कोई शिकायत नहीं है ठीक है उन्होंने आज मुझे घर से निकाला है तो कोई बात नहीं है अब नया रास्ता चुनेंगे हर मुझे को कोई रास्ता तो मिली जाता है लड़का प्रतिभावान था गुडविल अच्छी थी उसके कुछ मित्र आगे आए और उन्हें रियल इस्टेट के एक कमपनी बनाई घटना दो हजार के असपास की है 1999 की घटना रियल इस्टेट के कमपनी बनाई है और उसके बाद जो रियल इस्टेट में बूम आया वो आदमी शफलता के सिखर पर पहुँच गया शफलता के सिखर पर पहुँच गया और दूसरी तरफ जिस छोटे भाई के बहकावे में आकर माबाप ने उसे निकाला था उस भाई ने माबाप को भी निकाल दिया उसने उसी स्थिती में अपने माता पिता को वापस कहां पिता जी यह आपका ही घर हाप रही है हम आपके पास रहेंगे आप हमारे पास नहीं रहेंगे यह दुलिष्टी कौन दूसरा होता तो तूट जाता डिप्रेशन का शिकार हो जाता अब क्या करें हमारे पास कोई रास्ता नहीं मेरे साथ घोर अन्याय हुआ ध्यार रखना कई कई बार परिस्थितियां हमें अपने आपको साबित करने का मौका देती है आप घबडाओ नहीं कि यह सिच्वेशन कैसे आई यह सिच्वेशन अपने आपको प्रूब करने का एक चांस है शाबित करो आगे बढ़ो जो समझ लेते हैं और सही कदम बढ़ाते हैं वे अपनी एक अलग पहिचान बना देते हैं और जो नहीं समझ पाते उनकी दसा संसार में ऐसी ही बनी रहती तो कोई पारिवारिक इस्थिती हो सामाजी की रेपूटेशन की बात हो या ब्यापारिक बात हो हर इस्थिती में इस्थिर्ता जीवन का एक क्रम है कब किसके साथ क्या हो जाए कोई पता है उपर चलने वाला नीचे गिर जाता है और नीचे रहने वाला उपर चला जाता है घबडाना नहीं चाहिए मेरे संपर के वे एक सजजन है जो भारत से बाहर रहते है मल्टी विलिलियन है कोई साधरन हस्ती नहीं है उस वेक्ति ने एक दिन अपने जीवन की बात बताई कि महरा स्री मैंने अपने साले छे वर्ष की उम्र में आधी धुनिया घुमी साले छे साल का था तब मैं आधी दुनिया घुम चुका था पर महराज मेरी एक इस्तिती ऐसी आई कि बाईस साल की उम्र में मैंने रोटी चोरी करके खाई कल्पना कर सकते हैं साले छे साल की उम्र में जिसने आधी धुनिया घुम ली उस वेक्ति के जीवन में इतनी ज्यादा गिरावट कि बाईस साल में जाने जाने को मोताज हो गया उसे रोटी चोरी करनी पड़ी उधर पूर्ती के लिए कल्पना कर सकतो कितना बड़ा डाउन फॉल लेकिन उस वेक्ति नहार नहीं वानी आज पहले से बड़ा सामराज ख़ड़ा है मल्टी बिलीलियन है बिलियन समझते हैं न सौ कलोर का एक बिलियन होता है कई सौ कलोर डालरों में वो उसका धनी और वो कहते हैं मरज समझ में आ गया पैसे का जीवन में कोई भरोशा नहीं अब पैसों का जीवन में बहुत बड़ा रावल भी नहीं जो लोग अपने जीवन में आने वाले उतार चलाओं से घबड़ा उठते हैं एक बार एक विक्ती ने कहा मरज और सब बातों में तो फिर भी इस्टेबिलिटी रहती है पर जब फाइनेंशियल ग्राफ नीचे गिरने लगता है तो रात की नींद उड़ जाती है अरे भाइयों फाइनेंशियल ग्राफ मत देखो जीवन का ग्राफ भी देखो और एक बात और है क्या कहते हैं लोग कि हमारे जीवन में ECG जैसा अब डॉन चलना चाहिए ECG फ्लैट आजाए तो गए काम से अब डॉन तो चाहिए जीवन का मज़ाई तब है जब उसमें अब डॉन हो पर उस अब डॉन की स्थिती में अपनी स्चिर्टा को बनाए रखने की स्थित्य होनी चाहिए ए परसन हुई बैसिकली डॉमिनेंट इन एवरी सिचिवेशन हर हाल में उन पर हावी हो जाओ महराज आप बोलते हैं तब तो ऐसा लगता है कि आप बस यही करना है ऐसा ही लगता है ना कैसे करे चार बाते नमबर पन आत्म विश्वास के धनी बने प्रगार आत्म विश्वास आत्मा का भी विश्वास और कॉंफिडेंस वाला भी विश्वास अपनी आत्मा की तरफ दिश्वास रखो मैं आत्मा हूँ इसका न बिगार होना है न सुधार होना है यह अजार अमारा विनाशी है सुधरसन नाम के सेठ को कोई सुली पर चढ़ा सकता है पर मेरे भीतर के सुधरसन को तो कोई छू भी नहीं सकता मेरे भीतर के सुधरसन को कोई छू नहीं सकता आ जाओ जैसे लोग देखेंगे मैं भी देखूंगा यह सरीर है इसे सुली पर टांगा गया है यह तो एक दिन टंग नहीं है जब तक आयू है तब तक सरीर है जिस दिन आयू पूरी उस दिन सरीर की कहानी पूरी इस्थिर बने रहे किस के बल पर आत्मा के बिश्वास के बल पर नतीजा सूली भी सिंगासन में परिवर्टित हो गई अगर तुमारे अंदर आत्मा का बिश्वास है तुमारे मन में किंचित भी घबराहत नहीं होगी सन 2006 में जब मैं मुर्शीदाबाद की और जा रहा था कुलकाता से बंगला देश की शीमा से गुज़र रहा था एक इस्थान पर दो हज़ार से ज़्दा लोगों ने मुझे घेर लिया घातक अस्त्रों के साथ जिनके हाथ में कटार और खंजर भी मैंने देखी घेर लिया उन्हें देखकर मेरे मन में न तो छोब हुआ न भै मैंने किवल एक ही बात सोचा यदि इस सरीर का अंत इनके निमित से आज होना है तो हो जाएगा और मुझे तो ये छूबी नहीं सकते मेरे अंतर मल में एक समेशार बार बार उमड रहा था छिज़दुआ भिज़दुआ अहो जादु बिपलेयाम जम्मा तम्मा गच्छदु तहाविन परिगहो मज्च ये तो आप लोगों का पुन्न था वो मुवमेंट करीब करीब पांच मिनट के बीच का मुवमेंट चाहते तो वो बोटिया उधेर सकते थे लेकिन आज सलामत हो अब आप सोचो ऐसी सिचुवेशन में क्या करोगे भागोगे अंदर से जागोगे तो ठीक होगा अंदर से जागोगे सब ठीक होगा सामने से फेश किया निकल गया और आज कुछ नहीं हर मनुष्ट के जीवन में ऐसा कुछ हो शकता है कभी भी आ सकता है आतमा का विश्वास दूसरी बात कोई एडवर्स पोजीशन बन जाए किसी तरह की एडवर्शिटी आ जाए गाए कॉन्फिडेंस रखो मैं इसका हल निकाल लूँगा कोई दिक्कत नहीं मैं इसका हल निकाल लूँगा घबडाओ मत तुमारे शामने अगर इतनी बड़ी प्रॉब्लम आए त्यान रखना तुमारे शामने यदि इतनी बड़ी प्रॉब्लम आए मिलकुल मत घबडाओ अपने आपको इतना बड़ा बना लो प्रॉब्लम अपने आप छोटी हो जाए इतनी प्रॉब्लम हो अपने आपको इतना बना लो हमेशा समश्या से उपर उठके देखो समश्चाओं से दबो मत ये है एक्स वीजन Confident मैं कर लूँगा भरोशा होना चाहिए दूसरी बात कर्म शिद्धानत पर विश्वास कर्म शिद्धानत पर विश्वास ठीक कर्म का उद्धा है ये संसार है पुण्य पाप का खेल है महापुर्सों के जीवन में भी बड़ी बड़ी शिनोती आई उन्हें घोर घोर भी पत्तियों का सामना करना पड़ा तो मैं किस खेट की मुली हूँ अगर आज पाप का उद्धा है और पाप उद्धा के निमित से इस तरह की कोई विश्वास आई है आई है शामना करना होगा कल समय पलटेगा सब ठीक होगा और पाप होया पुर्ण ये मेरा सभाव नहीं है ये तो महज परसंयोग है इन्हें में समता ये उशी के रदय में आ सकती है जिसके अंदर करम सिध्धान्त पर प्रबल विश्वास होता है आजकर लोग करम सिध्धान्त पर विश्वास रखने वाले कम हैं करम सिध्धान्त पर विश्वास रखने वाले लोग कम हैं करम कांडी ज्यादा दुनिया भर के ठट करम सत्तर मड़िया पूजने लगते है अन्त में होता वही है जो होना होता है कर्म शिद्धानत के विश्वासी बने प्रगार स्रद्धान होना चाहिए जैसुस वेक्ति ने कहा कि मैं यही सोच रहा हूं कि नरक में भोगने वाले कर्म यहीं कट रहे भोगनानी पड़ेगा कभी भी कोई ऐसी सिचुएशन्स खड़ी हो सोचो सामने वाला तो निमित्त बन कराया है अन्तरंग में मेरा करम है ठीक है जब तक यह करम अनुकूल नहीं होगा चीजे नहीं बढ़ लेगी तो उसे बदलने की जिगा मैं अपने करमों को बदलने का रास्तांगी कार करूँ कर्म सिद्धान्थ पर भरोसा मैं एक ऐसे विक्ति को जानता हूँ जिसको बहुत बड़ा नुक्सान हुआ बेटे के गलत पॉलिशी के करण लगवक पचास साथ करोर से अधिक का नुक्सान हुआ एक गलत पॉलिशी के करण लेकिन धन्य हो बग्ति घबडाया नहीं ठीक है जब करम का उदय आया आया लाखों रुपया का धान करने वाला 10,000 रुपय के लिए मोहताज हो गया लेकिन उस वेक्ति ने क्या किया उसके गाऊँ में साथ मंदी थे साथ मंदी नियम ले लिया साथो मंदीरों के धर्सन करके ही भोजन करूँगा पेदल चलना लगवक साथो मंदीरों के धरसन में उसे पाँच किलो मिटर चलना परता है साथ मंदिर के दर्शन करना और आखरी वाले मंदिर में अविशेक पूजन करके आना गर्मी में भी 46-47 टेंपरिचर में 11 बजे आने के वाद मुँ में पानी रालता है कर्म का उदे है अब कर्म कटेंगे सो कटेंगे मेरे पास तो और कोई रास्ता है ने छे महना भी थे उस वेक्ति की एक पौपटी थी नासिक में लिटी के सन में पड़ी भी थी परेशान था सामने वाला खुद चल के ओफर करता और वो साथ कलोलों में बिग गई और देखो पुन्य आता है तो कैसा होता है उसके पिताजी ने PC सेठी के जमाने में भोपाल में कुछ प्रोपटीज ले रखी थी इनको पता ही नहीं था चला के दलाल का मेसेज आता है भाई तुमारी MP नगर में प्रोपटीज पड़ी भी है भोपाल में बड़ी कीमती बेचना है तो बेच दो उसने का चलो इससे अच्छी बात क्या होगी उसको सल्टाया जितनी लाइबिलिटी थी वो चुकाया और आज पहले से सुद्दिर स्थित्य में आ गया इसके अंदर धैर आया किसके बलपर करनम के बिश्वास के बलपर आप से भी मैं कहता हूँ घबडाना नहीं रात के बात तो केवल प्रभात होता है घबडाओ मत रात के बात केवल होगा तो प्रभात ही होगा बिच्डा मन का मीत प्रीत के उर में विथा बहुत है नैनों के नीरव चितवल में प्रीकी कता बहुत है बिच्डा मन का मीत प्रीत के उर में विथा बहुत है नैनों के नीरव चितवल में प्रीकी कता बहुत है हो मत सांस अधीर दुबारा कोई और मिलेगा यह जीवन तो नीर किनारा कोई और मिलेगा प्रभु पूजा का दीप देह का यह उपमान बहुत है गंगा जल कहलाले आसू यह समान बहुत है गाप प्रभात का गीत भीत हो अधियारा पिखलेगा यह जीवन तो नीर किनारा कोई और मिलेगा दृष्टी कौन वैसा होना चाहिए करम शिद्धान्त पर भरोशा तीसरा सकार आत्मक आसावादी सोच पोजिटिव सोचो और आसावादी बने रहो नेगेटिप मत सोचो ठीक है सब ठीक हो जाएगा गलत हुआ है तो वो भी बदलेगा और गलत हुआ है तो कितना गलत हुआ यह मत दोखो जो बच गया उसे देखने की कोशिश करो बिलकुल घबडाने की जिरुवत नहीं है एक विक्ती ने अपना घर बनाया हपते भर बाद उसमें उसे प्रवेश करना था संयोग पूरे घर में आग लग गई धू धू कर जल गया उसके सपनों का महल राख में परिवर्तित हो गया लोगों को भी बड़ा दुख हुआ लोग उसे सान भूती देने के लिए आए उसने कहा मैं बड़ा सुक्रगजार हूँ भगवान का हपते भर बाद उस मकान में मुझे प्रवेश करना था अच्छा हुआ आग आज लगी यदि यही आग हपते भर बाद लगी होती तो मकान के साथ मेरा परिवार भी श्वाह हो जाता है मकान तो फिर भी खड़ा किया जा सकता है लेकिन परिवार को दुबारा खड़ा करना संपव नहीं है यह है एक्स वीजन a person who is basically dominant in every situation यह शक्ती यह छमता विक्षित कलो positivity के बल पर बेहतर कल की आसा में अतासा निरासा से बचने का यही एक रास्ता है इसे अपना कर जीवन को आगे बढ़ाने की कोशिश करो और चौंथी बात बस यह सोचो सब थोड़े समय की बात है धीरत रहेगा patience आएगा ठीक है कोई भी situation है stable नहीं है change हो जाएगा it will be past यह बीच जाएगा समय बदल जाएगा थोड़े समय की बात है कोई दिककत नहीं आज नहीं कल बदलेगा थोड़े और समय की बात कई लोगों का मन तूट जाता कैसे करे कैसे करे कर से करे भाया थोड़ा तो धहर रखना ही पड़ेगा लोग अधीर हो जाते हैं जब बड़ी चीजे चाहिए तो धहर भी बड़ा रखना पड़ता है एक विक्ति ने स्वर्ग के देवता से पूछा कि स्वर्ग में लड़ू कितने बड़े होते हैं उनने बता दिया हाथ पहला कर इतने बड़े होते हैं लग मुझे लड़ू दोगे बहले दूँगा पुछा अच्छा ठीक है स्वर्ग में एक छन कितने दिन का होता है स्वर्ग में एक छन कितने दिन का होता है बोला एक बरस का एक छन एक बरस का ठीक बला लड़ू दो कर बले हाँ दूँगा पहुँच गया बले मुझे लड़ू दो लड़ू दो का एकशन रुखो तो भया लड़ू खाना है तो रुकने के लिए तैयार होना पड़ेगा के नहीं जब सर्ग के लड़ू खाने हैं तो सर्ग के च्छन भी विताने होंगे उसके लिए धैर और मन में धैर पनपता है जब ऐसा लगता है ठीक है थोड़े दिन में सब ठीक हो जाएगा थोड़े दिन में सब ठीक हो जाएगा तो कोई situation तुम पर हाभी नहीं हो सके की जीवन में ऐसा ही जजबात होना चाहिए एक राजा अपने वजीर से नाराज हो गया सेयोख से जिस दिन उसको सजादी गई उस दिन बजीर का जनम दिन था बजीर मंत्री उसका जनम दिन था और वो भी ऐसा वैसा नहीं था बड़ा लोग पुरी था उसके सारे प्रसंसक उसके साथ उसके जनम दिन का जस्न मना रहे थे अचानक एक खबर आई सन्नाटा पसर गया सब के सब इस्तब्ध है कि कल हमारे मंत्री को फासी चलाएगे तड़ाए जाएगा सब के हाथ पाउं कीलिट से हो गए मंत्री ने का चालू करो नाजगान वहले हमारे अंदर जान नहीं नाजगान कैसे करें नाजगान सुरू करो वहले यह तो मातम मनाने का चान है वहले कोई नहीं मालूम है आपको कल फासी पर चलाएगे वहले चलाएगे जो फासी पर कल चलूँगा आस थोड़ी मैं चाहता हूँ कि अगर फासी पर ही चलना है तो यहाँ से नाचटे वे फासी के फंदे तक पहुँच हूँ राजा ने अपने खुपिया तंतर से पूछा पता लगाया वहां का क्या हाल है क्या प्रतिक्रिया है तो कहा महराज वहां तो बड़ा आनंद है वहां किसी के मन में कोई शोक नहीं अपि तु ऐसा आनंद है जैसे किसी को पुत्र की प्राप्ति हुई हो वो भी लंबी प्रतिक्षा के बाद किसी को पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई हो वो भी लंबी प्रतिक्षा के बाद तो राजा ने अपना फर्मान वापस लेते वे कहा जिसे जीना आता है उसे कोई मार नहीं सकता मैं अपना फर्मान वापस लेता हूं रो बच गया यह है एक्सा वीजन अब अभी तो तुम्हारा कोई वीजन ही नहीं है तो एक्स वीजन क्या होगा कहीं लोगों कोई वीजन ही नहीं है कोई धें ही नहीं है कोई दृष्टी नहीं है कोई लक्षी ही नहीं है सही दृष्टी जगाई है सही लक्षी की और बढ़िये जीवन तभी उनती के सिखर पर पहुँचेगा और आपके अंदर ये सारी छमताएं विक्षित करने में मददगार बनेगा भावना योग जो इलनेस से वेलनेस तक जाने का प्रियोग है जो तुमारे तन को स्वस्त मन को मस्त और तुमारी चेतना को प्रसस्त बनाने में मददगार है कीजिए अपने अंदर की शक्ती और छमताओं को उदगाटिच कीजिए हमारे अंदर वह सब कुछ है जिसके बल पर हम सब कुछ हासिल कर सकते है कोई भी इंसान कहीं से कमजोर नहीं वो अपने आप में परिपूर है आवशकता केवल अपने भीतर की परिपूरता को पहिचान कर उससे उदगाटिच करने के यतन की है दृष्टी अगर विक्षित हो गई तो जीवन निहाल होगा इसलिए एक्स बस एक्स वीजन हो तो हमारी जीवन की स्थिती खतम ठीक हो जाएगी बाकी तो एक्स वाई जेड तो जिंदगी पर चलता ही रहता है अपने जीवन को हम इसी तरह से गती दें जीवन को आगे बढ़ाएं दो दिन और बच्चे हैं इस रिंखला के वाई और जेड आने वाले दिनों में इसकी जर्चा होगी मंगल भावना की चार पंक्तियों के साथ मैं भी राम लूँगा मंगल मंगल होए जगत में सब मंगल मैं हो इस धर्ती के हर प्राणी का मन मंगल मैं हो मंगल मैं हो प्राणी हमारा रात सु मंगल हो जीवन के हर पल हर चन की बात सु मंगल हो घर घर में मंगल चाजावे जन जन मंगल हो इस धर्ती का कन कन पावन ओ मंगल मैं हो मंगल मंगल हो ए जगत में सब मंगल मैं हो इस धर्ती के हर प्राणी का मन मंगल मैं हो इस धर्ती के हर प्राणी का मंगल मैं हो